hello friends, मैं हूं हिरेंद्र कुमार साहू और आप सभी का स्वागत है दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल Hirendra tutorial पे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं छत्तीसगढ़ का जो topic है, जिसमें रहेगा हमारे जनजातियों का जो विशेष त्यौहार है उसके बारे में हम क्या करेंगे, विस्तार से चर्चा करेंगे। दोस्तों हम जानते हैं कि जो छत्तीसगढ़ की जो जनजातियां हैं वो अपने आप में जो है सांस्कृतिक रूप से क्या है, प्रसिद्ध होती है। उनकी वेशभूषा, उनकी भाषा, उनकी शैली जो है अपने आप में क्या है, बहुत ही प्रसिद्ध है। तो इस तरीके से क्या करते हैं दोस्तों, जब वे अपना क्या करते हैं, त्यौहार मनाते हैं तो बहुत अच्छे से क्या करते हैं, वो सेलिब्रेट करते हैं, एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, वो नृत्य करते हैं, गायन करते हैं दोस्तों। तो आज हम क्या करेंगे, उसी से संबंधित जितने उसके जो त्यौहार हैं, जो आपके प्रीवियस जो है पीएससी और व्यापम में जो पूछे गए हैं, उन सारे क्वेश्चनों को भी क्या करेंगे, विस्तार से हम क्या करेंगे दोस्तों, चर्चा करेंगे। तो क्लास में चलते हैं दोस्तों डायरेक्ट, है ना। इसमें मैं आप लोग को बताऊंगा कि उसकी जो है जनजातियाँ क्या-क्या है, ठीक है, उनके त्यौहार कौन-कौन से हैं और उनमें विशेष क्या है। तो सबसे पहले होता है दोस्तों, इन लोग का जो त्यौहार है goncha parv मनाया जाता है। हम जानते हैं जो goncha parv है विशेषकर बस्तर संभाग मनाया जाता है और यह मुख्यतः कहाँ मनाया जाता है, बस्तर के जगदलपुर में मनाया जाता है। कहाँ पे मनाया जाता है ये, बस्तर के जगदलपुर में मनाया जाता है। याद रखना है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके पूछा जा चुका है। कहाँ मनाया जाता है, बस्तर के जगदलपुर में मनाया जाता है। इसमें क्या होता है आपका, विशेषकर इसमें क्या किया जाता है, भगवान जो है जगन्नाथ की क्या किया जाता है, यात्रा निकाला जाता है दोस्तों। और वो मुख्यतः कौन से माह में मनाया जाता है, उसमें कौन से माह में मनाया जाता है, तो ये आषाढ़ माह में मनाया जाता है। ये क्वेश्चन कई बार, हजारों बार पूछा जा चुका है, तो इसको आपको ध्यान रखना है। जो goncha parv है विशेषकर बस्तर संभाग मनाया जाता है, जो जगदलपुर में मनाते हैं। और इसमें क्या करते हैं, मां दंतेश्वरी के प्रतीकात्मक स्वरूप मूर्ति को सोलह, सोलह पहियों के रथ से क्या किया जाता है, खींचा जाता है। और इसमें भगवान जगन्नाथ का भी क्या किया जाता है, रथ यात्रा निकाला जाता है दोस्तों। तो ये पहला हो गया। दूसरा जो हमारा इंपॉर्टेंट जो पर्व है वो कौन सा पर्व है, meghnath parv. meghnath parv जो है कौन सी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है दोस्तों, तो याद रखना है मेघनाथ कौन से जनजाति के द्वारा मनाया जाता है, गोंड जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। और इस ज-, जो है ये जो पर्व जो है कब मनाया जाता है, ये जो पर्व आपका मनाया जाता है कौन से माह में मनाया जाता है, ये जो पर्व है आपका फागुन माह में मनाया जाता है। कौन से माह में मनाया जाता है दोस्तों, फागुन माह में मनाया जाता है। ये क्वेश्चन भी आपके प्रीवियस एग्जाम में पूछा जा चुका है दोस्तों। तीसरा हम देखते हैं दियारी पर्व, ठीक है, कौन सा पर्व है, दियारी पर्व। और कौन सी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है मुख्यतः, तो जो दियारी पर्व है दोस्तों मुख्यतः माड़िया, अबुझ माड़िया जनजाति के द्वारा जो है मनाया जाता है। इसमें ये जो पर्व है कौन सी आ, कौन से दिन मनाते हैं, ये क्वेश्चन आया हुआ है बार बार आपके पीएससी या व्यापम के एग्जाम में। तो आपको याद रखना है, यहाँ पर दी से याद आ रहा है, दी से क्या कौन सा पर्व होता है, तो भारत में या छत्तीसगढ़ में दी से दीपावली पर्व जो है मनाया जाता है। तो यह दीपावली के दूसरे दिन यह जो है पर्व जो है मनाया जाता है। कौन से दिन मनाया जाता है, तो यह दिवाली के दूसरे दिन यह पर्व विशेषकर अबूझमाड़ी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है दोस्तों। ठीक है, उसके बाद देखते हैं सरहुल त्यौहार। सरहुल जो त्यौहार है यह मुख्यतः उरांव जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। कौन सा त्यौहार जो है, सरहुल त्यौहार जो है मुख्यतः उरांव जनजाति के द्वारा क्या किया जाता है, मनाया जाता है। और यह क्या है, है ना, विशेष क्या होता है, यह चैत्र माह में फूल आने पर, ठीक है, मनाया जाता है। चैत्र माह में फूल आने पर, तो भाई कौन से वृक्ष में या कौन से किस जगह पे फूल आने पर, तो दोस्तों याद रखना है इसमें आपका जो साल वृक्ष जो रहता है उसी साल वृक्ष में क्या आता है, फूल आता है। और उसी के उपलक्ष्य में जो जनजातियाँ जो रहती है उरांव जनजाति, बहुत ही धूमधाम से क्या करते हैं, ये त्यौहार को मनाते हैं। ठीक है, सरहुल त्यौहार मनाते हैं। ये क्वेश्चन अभी आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, अब देखते हैं दोस्तों नवाखानी। क्या खानी? नवाखानी। नवाखानी किस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है दोस्तों? तो नवाखानी विशेषकर जो है गोंड जनजाति के द्वारा नई फसल आने पर क्या किया जाता है, मनाया जाता है। हम जानते हैं कि जो छत्तीसगढ़ के जो बस्तर जो मैदानी जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पर भी क्या बोलते हैं, नया जब फसल आता है, ठीक है, तो नया फसल काटने पर क्या करते हैं, वहाँ पर भी जो है त्यौहार मनाते हैं। तो उसी प्रकार जो बस्तर जनजाति में जो गोंड समाज के द्वारा, गोंड जनजाति के द्वारा नवाखानी त्यौहार मनाया जाता है दोस्तों। अब देखते हैं aaamkhai. कौन सा त्यौहार विशेषकर aaamkhai. aaamkhai कहने का मतलब है आम को कब खाते हैं। आपको पता है जो बस्तर जो क्षेत्र होते हैं जिसमें आपके नारायणपुर, बीजापुर जो है, दंतेवाड़ा के जो क्षेत्र में है, है ना, आम का जो फसल होते हैं, मतलब आम जो फलता है उसको जो है जब तक अक्ति, हम हमारे तरफ अक्ति का त्यौहार होता है जिसमें विशेषकर क्या करते हैं, पूजा पाठ है ना, शादियाँ रचाई जाती है। तो यहाँ क्या किया जाता है, पंडू में एक त्यौहार होता है, उस त्यौहार के पहले इन लोग जो है आम को छूना क्या क्या माना जाता है, प्रतिबंधित माना जाता है। ठीक है, उसको सही नहीं माना जाता है। तो ये जो है जनजातियाँ क्या करती है, आम को है ना जब तक जो है ये पंडुम नहीं मनाते हैं या अक्ति के पहले तक छूते नहीं हैं, उसके बाद क्या करते हैं, ये आम के फसल आने पर उसकी क्या करते हैं, बाकायदा पूजा करते हैं और aaamkhai क्या करते हैं, ये त्यौहार मनाते हैं दोस्तों। ठीक है, याद रखना जो aaamkhai फसल जो है क्या है, ये आम के फसल आने पर, ठीक है, क्या होता है ये आम के फसल आने पर। और विशेषकर क्या करते हैं ये पंडुम है ना, पंडुम याद रखना है, पंडुम के पहले ये क्या करते हैं, इसको छूते नहीं हैं या इसको पूजा जो है पंडुम के बाद ही किया जाता है। पंडुम अर्थात हमारे तरफ क्या बोलते हैं उसको, अक्ति त्योहार कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है, अक्ति त्योहार, जिसमें विशेषकर क्या रचाई जाती है, शादी रचाई जाती है। ठीक है, तो aaamkhai पर्व कौन सी जनजाति के द्वारा किया जाता है दोस्तों, गोंड जनजाति के द्वारा आम की फसल आने पर।
अब देखते हैं इंपॉर्टेंट है आपका मड़ई त्यौहार। ठीक है दोस्तों, कौन सा त्यौहार है? मड़ई त्यौहार। तो मड़ई त्यौहार में कौन सी जनजाति मुख्यतः विशेष रूप से भाग लेती है? तो इसमें माड़िया या मुड़िया जनजाति जो है विशेषकर भाग लेती है हमको, है ना। जो माड़िया जनजाति विशेषकर सांस्कृतिक रूप से बहुत ही धनी एक जनजाति है, ठीक है, हमको सबको पता है। और इस क्या किया जाता है ये, है ना, मड़ई त्यौहार में क्या करते हैं हम, इसमें क्या करते हैं, अंगादेव की क्या करते हैं, पूजा करते हैं, ठीक है। और अंगादेव विशेषता बना किसका होता है, यह लकड़ी का बना होता है, ठीक है, किसका बना होता है, अंगादेव की पूजा किया जाता है। और यह विशेषकर क्या किया जाता है, लकड़ी से बना होता है। इसी की पूजा क्या करते हैं बस्तर के आदिवासी अबुझ माड़िया या मुड़िया जनजाति के द्वारा किया जाता है दोस्तों। अब देखिए माटी त्यौहार, नाम से स्पष्ट हो जा रहा है माटी त्यौहार। माटी त्यौहार अर्थात क्या करते हैं, भूमि की पूजा, मिट्टी की पूजा। अर्थात आप जानते हैं दोस्तों, जो बस्तर के जो लोग होते हैं विशेषकर जो है ये पृथ्वी माँ को अपने जो है भगवान की तरह मानते हैं, ठीक है। इनको यदि बोल दिया जाए कि आप किसी विशेषकर दूसरे भगवान को मानो तो ये नहीं मानते हैं, है ना। इन लोग जो है जो प्रकृति होती है, जो पेड़ पौधे होते हैं, जो मिट्टी होती है, यही इसके लिए सब चीज़ होता है, यही इसके लिए भगवान स्वरूप होता है। तो ये प्रकृति को अपने माँ की तरह पूजते हैं और उसी के साथ साथ क्या करते हैं, ये पृथ्वी माँ की क्या करते हैं, पूजा करते हैं दोस्तों। पृथ्वी को क्या करते हैं, देवता की तरह पूजते हैं। और यह मुख्यतः किस संभाग में मनाया जाता है, तो याद रखना है जो माटी त्यौहार है मुख्यतः बस्तर संभाग में मनाया जाता है, ठीक है दोस्तों। माटी त्यौहार किसके द्वारा मनाया जाता है, गोंड जनजाति के द्वारा मनाया जाता है और विशेषकर बस्तर संभाग में मनाया जाता है दोस्तों। अब देखते हैं कर्मा। एक तो कर्मा नृत्य होता है और दूसरा होता है कर्मा त्यौहार। तो कर्मा त्यौहार विशेषकर जो है उरांव जनजाति के द्वारा मनाया जाता है, या इस या यदि हम माने तो ये विशेषकर बैगा है ना, बैगा जनजाति के द्वारा भी कर्मा त्यौहार जो है मनाया जाता है। लेकिन जो कर्मा जो नृत्य है, कर्मा जो त्यौहार है मुख्यतः उरांव जनजाति के द्वारा ही मनाया जाता है। और यह कौन से उसमें मनाए जाते हैं, तो यह भादो मास में मनाते हैं। और कौन से रीजन में मनाया जाता है, सरगुजा क्षेत्र में मनाया जाता है दोस्तों, याद रखना है, ठीक है। उरांव ककसार सॉरी उरांव कर्मा जनजाति कौन से कर्मा जो है त्यौहार कौन सी जनजाति के द्वारा, तो गोंड जनजाति, ठीक है, गोंड जन, ये जो है कर्मा जो है उरांव के द्वारा जो है मनाया जाता है दोस्तों, कंफ्यूजन नहीं होना है। उसके बाद आता है दोस्तों बीज बोहनी त्यौहार। बीज बोहनी त्यौहार, बीज बोहनी कहने का मतलब क्या है, इसमें भी क्या करते हैं अपने नए फसल, भाई बीज को बोना, ठीक है, अर्थात जब नया फसल आता है, ठीक है, अपन जैसे है ना बीज को डाल दिए, उसके बाद जो है फसल आती है और वो फसल के आने पर जो है बस्तर संभाग के जो जनजाति है या जो सरगुजा संभाग के जनजाति है, ये अपना क्या करते हैं, खुशी स्वरूप है ना, क्या करते हैं, त्यौहार मनाते हैं, ठीक है। यह किससे संबंधित है, याद रखना है। तो बीज बोनी त्यौहार कौन सी जनजाति इसमें विशेष रूप से सम्मिलित होती है? तो कोरवा जनजाति जो है बीज बोहनी त्यौहार मनाते हैं। और ये कौन से उस पर आधारित है विशेषकर? तो ये कृषि के दौरान मनाया जाता है, अर्थात कृषि पर मनाया जाने वाला त्यौहार है या क्या है इनका पर्व है। यहाँ तक समझ आ रहा होगा शायद आप लोगों को, इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं है। अब देखते हैं दोस्तों लक्ष्मी जगार गीत। क्या जगार गीत? लक्ष्मी जगार गीत। दोस्तों जो लक्ष्मी जगार गीत है हम देखते हैं यह बस्तर अंचल में मुख्यतः भतरा या हलबा जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। दोस्तों याद रखना है जो लक्ष्मी जगार गीत है या इसको और भी धनकुल जगार गीत के भी नाम से जाना जाता है। दोस्तों कौन से जगार गीत के नाम से जाना जाता है? धनकुल जगार गीत के नाम से जाना जाता है, जिसमें धनकुल नामक वाद्य यंत्र का मुख्यतः क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। दोस्तों याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, लक्ष्मी जगार गीत या धनकुल जगार गीत कौन से वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो धनकुल वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। और विशेषकर कौन सी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है? तो याद रखना है ये विशेषकर भतरा या हलबा जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। कौन सी जनजाति? भतरा या हलबा जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। ठीक है, और कब मनाया जाता है ये भी क्वेश्चन आपके जो है एग्जाम में पूछा गया है। ये है आपके cg vyapam के 2017 के समय पूछा गया है। ठीक है, तो ये कब मनाया जाता है? ये तीज के समय मनाया जाता है। कौन से तीज के समय? भाद्रपद में मनाया जाता है। तीज के समय कब मनाया जाता है दोस्तों? भाद्रपद में मनाया जाता है। तो इस प्रकार दोस्तों ये जो क्वेश्चन है, ठीक है, इतने इंपॉर्टेंट है आपको, इसको आप या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या जब वीडियो देखिए तो आप अच्छे से नोट्स बना लीजिए, क्योंकि इसमें से आपके कहीं ना कहीं एक या दो नंबर के क्वेश्चन जो है ज़रूर पूछे जाएंगे। ठीक है, ये आप लोग के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा आने वाले या तो पीएससी एग्जाम में या व्यापम के कोई भी एग्जाम में, और जिसमें सीएफ रेंजर में भी ये जो है क्वेश्चन जो है पूछे जा सकते हैं दोस्तों, यदि है ना। तो आ, मैं अभी और आप लोगों का दो तीन जो है क्वेश्चन आपसे पूछूंगा जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में आए हुए हैं दोस्तों। ठीक है, आ, एक क्वेश्चन आया हुआ है cgpsc प्री 2016 में कि मेघनाथ पर्व से संबंधित कौन सी जनजाति है। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या है, मेघनाथ पर्व से संबंधित कौन सी जनजाति है? तो मैंने आपको पढ़ाया कौन सी जनजाति है दोस्तों, जल्दी से बताइए। मेघनाथ पर्व से संबंधित कौन सी जनजाति है? गोंड जनजाति है। ठीक है, ये आपके cgpsc ठीक है 2016 में आया हुआ है, देखिए मैंने आपको पढ़ाया है। उसके बाद दोस्तों ये आया है आ, सरगुजा संभाग की जनजातियां कर्मा त्यौहार कब मनाते हैं? वेरी गुड क्वेश्चन है ना। सरगुजा संभाग की जनजातियां कर्मा त्यौहार कब मनाते हैं? तो मैंने आपको बताया है कर्मा त्यौहार, ये देखिए सरगुजा संभाग में मुख्यतः उरांव जनजाति क्या करती है, निवास करती है। और कर्मा त्यौहार जो है है ना, कौन से माह में मनाया जाता है? तो ये भाद भादो मास कहने का मतलब है भाद्र, है ना, भाद्रपद में मनाया जाता है। यह क्वेश्चन भी आया हुआ है। कहाँ का मड़ई सर्वाधिक प्रसिद्ध है दोस्तों? ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है। हम जानते हैं जो मड़ई जो पर्व है ये विशेषकर कहाँ का प्रसिद्ध है? नारायणपुर का जो है मड़ई जो है, है ना, विश्व प्रसिद्ध है। नारायणपुर में मड़ई होता है बोलते हैं। अब मैं तो गया नहीं हूँ दोस्तों वहाँ पर, लेकिन ये जो मड़ई है आपका बहुत ही फेमस है, आप भी एक बार क्या कीजिए, जाइए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इनमें से है ना, इस राज्य की निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति सरहुल त्यौहार मनाती है? तो सरहुल त्यौहार याद रखना है दोस्तों, सरहुल त्यौहार कौन सी जनजाति के द्वारा मनाई जाती है? उरांव जनजाति के द्वारा मनाई जाती है। ये क्वेश्चन भी आपके आया हुआ है। एक क्वेश्चन है, बस्तर का गोंचा पर्व क्या है? ठीक है, वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन आया हुआ है और ये भी सी जी वी एस सी व्यापम के 2018 क्वेश्चन आया, आया हुआ है। goncha parv याद रखना है कौन सी जनजाति के द्वारा, माड़िया जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। और विशेषकर क्या है इसमें ऑप्शन है आपके पास, भगवान जगन्नाथ की यात्रा है पहला तो है ना, पहला ऑप्शन है। दूसरा है मावली देव की पूजा, तीसरा है बस्तर राज्य का महोत्सव है, चौथा है आपका मड़ाई, बस्तर की मड़ाई। तो मैंने आपको बताया है ये क्या है, भगवान जगन्नाथ की यात्रा निकालते हैं। क्या करते हैं इसमें याद रखना है, विशेषकर भगवान जगन्नाथ की यात्रा दोस्तों निकाली जाती है। ठीक है, कौन सी यात्रा निकाली जाती है? भगवान जगन्नाथ की यात्रा निकाली जाती है। ठीक है, लक्ष्मी जगार गीत भग, हाँ एक क्वेश्चन और आया है दोस्तों, भगेरिया त्योहार क्या है? ठीक है, याद रखना है भगेरिया त्योहार। ठीक है, यहाँ पे रखूँ मैं, यहाँ मिटा देता हूँ मैं। क्वेश्चन आया दोस्तों, एक भगेरिया क्वेश्चन है आपका, भगेरिया त्योहार। अब देख रहे हो भगेरिया त्योहार कौन सी जनजाति, भगेरिया त्योहार कौन सी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है? तो याद रखना है दोस्तों, भगेरिया त्योहार जो है, है ना, इसमें क्या करते हैं, इसमें नृत्य देवता की पूजा करते हैं। कौन सी देवता की पूजा करते हैं? नृत्य देवता की पूजा करते हैं। और कौन सी जनजाति के द्वारा किया जाता है? तो याद रखना इसको भील जनजाति के द्वारा विशेषकर किया जाता है। कौन सी जनजाति? भील जनजाति के द्वारा किया जाता है। वेरी आईएमपी क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आ चुका है आप लोगों का, भगेरिया त्योहार याद रखना है दोस्तों। ठीक है, हाँ कौन सी जनजाति, क्वेश्चन भी आया हुआ है, आ, कौन सी जनजाति के द्वारा है ना, नृत्य नृत्य कौन सी जनजाति के द्वारा नृत्य देवता की पूजा की जाती है? तो अभी मैं बताया हूँ कौन सी जनजाति के द्वारा, तो ये भील जनजाति के द्वारा जो है इसमें इसका नृत्य किया जाता है। अबुझमाड़िया आदिवासियों का प्रमुख पर्व क्या है दोस्तों? अबुझमाड़िया आदिवासियों का जो है प्रमुख पर्व क्या है? ठीक है, क्या है आप बताइए। ऑप्शन मैं आप लोग को दे देता हूँ, गोंचा, धेड़सा, ककसार, कर्मा, दियारी। चार ऑप्शन है आपके पास, पांच ऑप्शन। तो याद रखना जो है अबुझमाड़िया आदिवासियों का प्रमुख पर्व क्या है? ठीक है, अबुझमाड़िया अबूझमाड़ी आदिवासियों का प्रमुख क्या क्या है ना, प्रमुख पर्व क्या है दोस्तों, तो याद रखना है प्रमुख पर्व क्या है, ये प्रमुख पर्व क्या है, ककसार नृत्य है दोस्तों। आशा करता हूँ आप लोग, आप सभी को मेरा जो है वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। ठीक है, मैं आप लोगों के लिए और नए नए वीडियो जो है बनाना चाहता हूँ। आप प्लीज़ है ना मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों। और यदि आप लोगों को कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं कि मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, ताकि मैं आपको आने वाले एग्ज़ाम से रिलेटेड जो है है ना वीडियो आपको बना सकूँ। और ये वीडियो बिल्कुल फ्री है दोस्तों आप लोगों के लिए, इसमें किसी भी प्रकार का अन्य कोचिंग संस्थानों जैसे कोई पैसा नहीं लगेगा, एकदम फ्री है, है ना, आप फ्री माइंड से पढ़िए दोस्तों। एक चीज़ कहना चाहूँगा दोस्तों आपके लिए, कामयाबी का इंतज़ार करने से बेहतर है उसके लिए क्या किया जाए, कोशिश किया जाए। ठीक है, आप क्या किए कर है ना, आप सोचने से है ना दिन भर आप सोचते रहेंगे कि अभी जो है आ, कोरोना काल चल रहा है, तो आप बिल्कुल मत सोचिए। आप धीरे धीरे क्या कीजिए, अपने आप को जो है आ, पढ़ाई करने के लिए अपने आप में एक ऐसा जोश डाल दीजिए जिससे आपको उसके अलावा कुछ और नज़र नहीं आना चाहिए। आप कोशिश करते रहेंगे तो आपको अवश्य ही जो सफलता क्या मिलेगी, ज़रूर मिलेगी, किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। आप अवश्य जो है कोई ना कोई एग्ज़ाम में क्या होंगे, सिलेक्शन लेंगे। लेकिन एक चीज़ है दोस्तों, आपको पता है कि व्यापम हो चाहे पीएससी हो चाहे सेंट्रल का एग्ज़ाम है, आप देख तो रहे हैं इसमें बहुत सारी दिक्कतें भी आ रही है। ठीक है, मन को आप थोड़ा से क्या कीजिए, धैर्य बना के रखिए और पेशेंस बना के रखिए, तभी आपको सफलता अर्जित होगा, अन्यथा आप जो है सफलता से चूक जाएंगे दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, है ना, thank you, धन्यवाद आपको मेरा जो है वीडियो देखने के लिए।